हो
नहीं नहीं, शिवलिंग नहीं, वो दारू वाले बाबा जो दारू पीते हैं ना, साक्षात।
अच्छा अच्छा।
हाँ, महाकाल के सेनापति काल भैरव।
अपन आए हुए हैं अभी उज्जैन, और उज्जैन आए हुए हैं और ujjain mahakaleshwar जी के दर्शन ना करें ऐसा हो सकता है क्या दोस्तों? के अंदर पार्किंग की अच्छी खासी व्यवस्था है। और इधर से देखो नज़ारा, ये मंदिर का ही रोड है पदयात्रियों के लिए जो पैदल जाते हैं, पेडेस्ट्रियन। कि इतना शानदार और इजीली दर्शन हुए ना, तो आपको टोकन दिया जाएगा, बोले तो एक सेपरेट। आराम से मंत्र मुग्ध होकर ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए पूरे मंदिर में। तो वहाँ मोबाइल अलाउ नहीं है, मोबाइल को बाहर ही जमा कराना पड़ेगा लोकर में। कितने सारे डमरू के ऑप्शन हैं यहाँ पे, छोटे बड़े हर तरह के। पहले अपन दर्शन करते हैं, बाद में करेंगे छोटी मोटी शॉपिंग। अगर अलाउ है तो आप लेके जाइए, अलाउ नहीं है तो ये गलत चीज़ है। ये देखो दोस्तों, महाकाल की विष पीते हुए की प्रतिमा। सबसे श्रेष्ठ 12 ज्योतिर्लिंग मंदिर हैं, उन 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग मंदिर यही था दोस्तों। महाकाल के दर्शन करने के दो तरीके हैं। वो राक्षसों से परेशान थे, उन्होंने भगवान भोलेनाथ का जम के यज्ञ किया। ये आ गया मंदिर का प्रवेश द्वार। दोस्तों मंदिर में कोई पॉलिटिकल पर्सन आया है। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब लोग? तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है, लास्ट वीडियो अगर आपने देखा तो अपन आए हुए हैं अभी उज्जैन, और उज्जैन आए हुए हैं और ujjain mahakaleshwar जी के दर्शन ना करें ऐसा हो सकता है क्या दोस्तों? तो ऐसा है, मैं जिस फंक्शन में आया था वहाँ से मैंने ले ली है विदा, और अभी हो रहा है सुबह के 9। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि पहले अपन एक बार महाकाल के दर्शन करते हैं और महाकाल का आशीर्वाद लेके अपनी जर्नी का शुरुआत करते हैं आगे की। तो चलो चलते हैं और आपको उज्जैन के महाकालेश्वर जी के मंदिर के दर्शन करवाते हैं और ख़ुद भी करते हैं। फर्स्ट टाइम करूंगा दोस्तों, मैं पहले आया नहीं और मुझे नहीं पता दर्शन करने में कितना टाइम लगता है। अब 2 घंटे लगे, 4 घंटे लगे, अब जा रहे हैं तो करके ही आएंगे और आपको दिखाएंगे ज़रूर जितना मैं दिखा सकता हूँ। मुझे नहीं पता वहाँ वीडियो अलाउ होता है कि नहीं होता है, पर हाँ अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करूँगा। तो बने रहना दोस्तों वीडियो में, और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लो भाइयों, क्योंकि इस वीडियो के बाद जो अगली वीडियो आने वाली है वो स्टार्ट होगी अपनी travel vlog वाली जर्नी, उसमें आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ। तो अभी से है कर लो Subscribe और Instagram पे कर लो फॉलो। तो मिलते हैं आपको उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में, और तब तक आप लुत्फ़ उठाओ इन सुंदरमयी नज़ारों का सुबह की चिलमिलाती धूप के साथ। अब देखना है कि गाड़ी कहाँ तक जा सकती है और पार्किंग का क्या सिस्टम है रहेगा, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूँ वैसे वैसे सड़क होती जा रही है सकड़ी। भाई साहब मैं पूछ ही लेता हूँ, मैं फालतू आगे जाके फंस जाऊँ उससे क्या मतलब है। हेलो भैया, ओ भैया किधर गया भाई? मंदिर, महाकाल मंदिर
महाकाल मंदिर सीधे जाने दो,
सीधा यहाँ तो गाड़ी चली जाएगी?
चली जाएगी।
जाती गाड़ी अटकेगी तो नहीं? एक भैया से पूछा, उन्होंने कहा कि जाने तो गाड़ी सीधी। मैं क्या फिर ठीक है साहब भाई, अब भाई ने अगर अपन को हरी झंडी दे दी तो, पर पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि यार गाड़ी ले जाने वाला रास्ता नहीं लग रहा मुझे, क्या पता और कोई दूसरा रास्ता भी हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता यार मंदिर का रास्ता इतना सकड़ा होगा, क्योंकि इतना फेमस मंदिर है, बहुत भीड़ रहती है, तो पूरी पब्लिक इस रास्ते से तो नहीं आती होगी शायद। अब शायद हो सकता है कि मैं अलग रूट से आया हूँ तो अपन को ये रूट दिखा रहा है। चलो देखते हैं। अब रास्ता भी सकड़ा है और ऊपर से दोनों तरफ बाइकें भी पार्क है। बस आगे जाके खुली जगह मिल जाए और पार्किंग मिल जाए, क्योंकि गाड़ी के साथ ना सबसे बड़ा इशू होता है पार्किंग का। पार्किंग मिल जाए तब तो प्रॉब्लम सॉल्व भाई साहब। दोस्तों अपन पहुंचने वाले हैं, नज़दीक ही है मंदिर के, यहाँ से बचा है 1-1.5 किलोमीटर और जैसे जैसे अपन नज़दीक पहुंचते जा रहे हैं वैसे वैसे रास्ता होता जा रहा है सकड़ा और ट्रैफिक और भीड़ होती जा रही है।
Turn right onto Kamli Marg.
बस एक बार अपन शांति से पहुंच जाए मंदिर, और I hope कि वहाँ पे पार्किंग सुविधा तो होगी ही, क्योंकि इतना बड़ा मंदिर है तो होने चाहिए अरेंजमेंट्स। तो पूरा मार्केट जो होता है धार्मिक वो शुरू हो गया है, तो बेहतर होता अपन पैदल ही वॉक करते हैं यहाँ पे और एक्सप्लोर करते चीज़ों को। अब यहाँ पे गाड़ी पार्किंग ढूंढना एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग काम है और अपन को नहीं पता गाड़ी पार्किंग कहाँ मिलेगी अपन को। हट जाओ भाइयों, हट जाओ। दोस्तों इस वक्त सुबह के टाइम ही इतना रश है, तो जब अपन वापस आएंगे गाड़ी निकालेंगे तब निकल पाएंगे या नहीं निकल पाएंगे, क्योंकि पता नहीं वहाँ कितना वक्त लगेगा। और जब तक तो वैसा भी पूरा बाज़ार खुल चुका होगा, जो कि अभी इस वक्त तो पूरा बाज़ार खुला हुआ भी नहीं है। तो दोस्तों फाइनली अपन को पार्किंग स्टैंड मिल गया है। पूछा था मैंने किसी से तो उन्होंने वहाँ बताया रास्ता पार्किंग का, जो कि मिल नहीं रही थी अपन को। पार्किंग तो अपन को अब मिल गई है, बस अब पार्किंग में जगह मिल जाए। किधर से होगी एंट्री, किधर से होगी लगता है एंट्री, किधर लगा है सर? उधर। देखो दोस्तों गाड़ी अपन ने कर दी पार्क, पार्किंग लॉट के अंदर। पार्किंग की अच्छी खासी व्यवस्था है। और इधर से देखो नज़ारा, ये मंदिर का ही रोड है, पदयात्रियों के लिए जो पैदल जाते हैं पेडेस्ट्रियन, वो इधर से जा सकते हैं मंदिर के लिए। और देखते हैं अब अपन को जाने का रास्ता किधर से मिलता है, यहाँ से बाहर निकल के निकलेगा या किधर से निकलेगा वो अपन अभी फाइंड आउट करते हैं। और वैसे यहाँ से मंदिर से 100-200 मीटर की दूरी पर ही पार्किंग लॉट से 100-200 मीटर की दूरी पर ही अपन को मंदिर मिल जाएगा। और बाकी मंदिर जो है काफ़ी बड़ा है, वो अभी अपन चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं। और पार्किंग का मैं बता दूं दोस्तों, पार्किंग का चार्ज है 30 रुपये, वो भी 4 घंटे के लिए। और अगर 4 घंटे से ज़्यादा अगर आपको लगता है तो हर ऊपर के 2 घंटे पे 15 रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे, जो कि बहुत ही किफ़ायती चीज़ है। तो चलो चलते हैं और आगे बढ़ते हैं अपन अपनी जर्नी पे और लेके महाकाल का नाम। ये देखो दोस्तों, ये बोर्ड पे और लिखी हुई है रेट है पार्किंग की, देख लेना आप।
और ये पार्किंग लॉट था, पार्किंग लॉट से निकल के सीधे ही इधर से अपन को लेफ्ट की साइड जाना है, तो उधर आ जाएगा मंदिर का एंट्री पॉइंट, एंट्री गेट। तो चलो मंदिर के अंदर चलते हैं। ये कितने की रोल?
150 की दो भैया
150 की दो है। ओके, आते भी मंदिर के दर्शन करके आते।
दे दूँ?
यहाँ पे मंदिर की एंट्री से पहले काफ़ी सारी चाय नाश्तों की, ब्रेकफास्ट की दुकानें हैं। आप मतलब खाने पाने की फुल व्यवस्था है और पूजा का सामान, सामग्री, प्रसाद, सब चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएगी। और ये देखो डोल्स दिख रही हो, कितनी प्यारी प्यारी डोल्स है ये। ये डोल्स लेके चलेंगे दोस्तों अपन। दोस्तों अपन ने ले लिया महाकाल के लिए प्रसाद और चलते हैं अपन अब अंदर। पूजा के एक से एक सामान मिल रहे हैं भाइयों यहाँ पे। और ये देखो डमरू यार, एक डमरू भी लेके चलेंगे दोस्तों अपन, भोलेनाथ का डमरू भी लेके जाना अपन को। कितने सारे डमरू के ऑप्शन है यहाँ पे, छोटे बड़े हर तरह के। पहले अपन दर्शन करते हैं, बाद में करेंगे छोटी मोटी शॉपिंग। कैंडी देखो, बड़ी रंग बिरंगी कैंडी है। ये देखो दोस्तों, महाकाल के दर्शन के समय है, सुबह 6 बजे से रात के 9:30 बजे तक आप मंदिर में आके दर्शन कर सकते हो। और यहाँ पे देखो सामने स्क्रीन लगी हुई है, लाइव स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ज्योतिर्लिंग के दर्शन आपको साथ साथ यहीं हो रहे हैं। इससे अच्छी सुविधा और क्या चाहिए। मंदिर की भीड़ में आपके अंदर दर्शन हो या ना हो, जा पाओ या ना पाओ, बट स्क्रीन पे तो आपके दर्शन हो ही गए। जय हो भोलेनाथ। कमेंट में दोस्तों जय महाकाल जरूर लिख के जाना।
देखो दोस्तों, आपको कैमरे में पता नहीं क्लीन नहीं आ रहा होगा, अभिषेक चल रहा है अभी शिवलिंग का। हेलो दोस्तों, यहाँ मैंने मालूम किया महाकाल के दर्शन करने के दो तरीके हैं। एक तो बाई टिकट, 250 रुपये का टिकट है, जिससे आपका जल्दी दर्शन हो जाएंगे, 10 से 15 मिनट के अंदर आप दर्शन हो जाओगे। उसके लिए अलग रास्ता है शॉर्टकट, और एक दूसरा रास्ता है नॉर्मल, जिससे कि आपको 1 घंटा कम से कम लगेगा अगर भीड़ ज़्यादा नहीं हुई तो दर्शन करने में। यही एंट्री पे है ना आपको शूज़ स्टैंड मिल जाएगा फ्री, जहाँ पे आप अपने शूज़, जूते, चप्पल वगैरह जमा करवा सकते हो। क्योंकि दर्शन के लिए जाओगे तो जाहिर सी बात है जूते तो खोल के जाने पड़ेंगे आपको। तो अपन यहाँ पे आप जूते जमा करवाते हैं अपने, वैसे क्रॉक्स।
उसको अगर अपन मजाक में कुछ भी बोल दो कलप जाता है।
लीजिए भैया, एक
भैया आपका नंबर है 937।
टोकन नहीं दोगे क्या?
नहीं भैया 37 बोल देना, मोबाइल में डायल कर लिया।
कितना? 937। तो दोस्तों अपन ने शूज़ रखवा दिए हैं, और शूज़ का भी एक आपको सिस्टम बताऊं, अगर आप एक से ज़्यादा लोग हो तो आपको टोकन दिया जाएगा, बोले तो एक सेपरेट क्या बोलते हैं उसको यार, केबिन के अंदर आपके शूज़ रख दिए जाएंगे और टोकन दे दिया जाएगा। बट अगर आप सिंगल आदमी हो, एक ही जोड़ी आपको रखवाना, तो उसके लिए आपको टोकन नहीं देंगे, बस नंबर दे देंगे। वो नंबर आपको याद रखना है या लिख लो अपने फ़ोन पे, तो जब आप वापस आओगे वो नंबर बताना है और आपको आपके शूज़ मिल जाएंगे। बस डिफरेंस इतना है कि आपको टोकन नहीं देंगे, ओनली नंबर बता देंगे। तो दोस्तों ये है रास्ता पैदल यात्रियों का जाने का। और दोस्तों ये पढ़ लेना। और मंदिर के अंदर झोला, बैग, पर्स, मोबाइल, ये कुछ भी ले जाना, ये सब सामग्री ले जाना बिल्कुल तरह से बैन है। तो दोस्तों जहाँ तक मैं फ़ोन लेके जा सकता हूँ, रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ, आपको दिखा दूंगा, क्योंकि जब दर्शन करने अंदर जाएंगे मंदिर के, तो वहाँ मोबाइल अलाउ नहीं है, मोबाइल को बाहर ही जमा कराना पड़ेगा लॉकर में। तो अंदर के दर्शन तो मैं आपको नहीं करा पाऊँगा, वैसे आपको मैंने स्क्रीन पे करा दी, लाइव दर्शन हो रहे थे, और बाकी मैं आपको लगा दूंगा फ़ोटो वोटो। तो पहले अपन अंदर चलते हैं, दर्शन करते हैं, और उसके अलावा आपको दिखाता हूँ मंदिर के शानदार शानदार अद्भुत नज़ारे, जो आपको देख के मज़ा आने वाला है। दोस्तों ये देखो दोस्तों, क्या शानदार मूर्तियाँ, कलाकृतियाँ बना रखी है। उधर देखो हनुमान जी की मूर्ति है, और ये अभी उधर अंदर चल के बताते हैं आपको अच्छे से।
और ये अच्छा ऐसा बैरिकेड सा सिस्टम बना रखा है दर्शन करने वाले जानों के लिए। तो दोस्तों ये आ गया मंदिर का प्रवेश द्वार और यहाँ से अपन को फ़ोन जमा कराना पड़ेगा। तो पहले अपन दर्शन करते हैं और फिर आगे की कहानी बताते हैं। मंदिर की एंट्रेंस तो वहाँ से है दोस्तों, पर अपन को इधर जाना पड़ेगा मोबाइल जमा करवाना, क्योंकि मोबाइल जमा करवाने का लोकर इधर है। वैसे तो वहाँ मेन एंट्री पे भी था, लेकिन मैंने वहाँ नहीं कराया जमा, क्योंकि अपन यहाँ जमा कराएंगे और उसके बाद फिर बाद में यहाँ पे भी तो अपन को एक्सप्लोर करनी चीज़ें, इसलिए तो। और वैसे इधर भीड़ काफ़ी दिख रही है मुझे मोबाइल वालों की, तो जमा करवाते हैं। बस भाई सुरक्षित रहे अपनी चीज़। ये देखो दोस्तों कितनी भयंकर भीड़ लग रही है और इतने सारे मोबाइल जमा करने वाले काउंटर है। और ये रहा एक काउंटर, यहाँ पे मोबाइल जमा कराना होगा और देखते हैं मोबाइल जमा कराने की क्या प्रोसेस रहती है। बाकी बहुत सारे काउंटर है मोबाइल जमा कराने के और भीड़ भी बहुत सारी है। तो अपन हमारा मोबाइल जमा कराते हैं और फिर मिलते हैं आपसे दर्शन करने के बाद। ये देखो दोस्तों कितना सुंदर सरोवर सा है ये, और I think इसके अंदर कमल के उगे हुए हैं प्लांट्स, कमल गट्टे, और बीच में वहाँ छोटा सा टापू टाइप का कुछ बना हुआ है। वहाँ जाके बैठने में कितना आनंद आएगा ना दोस्तों। और वहाँ चल रही है सफाई सरोवर की। हेलो दोस्तों, तो फाइनली अपन दर्शन करके आ चुके हैं महाकाल के। और मैं आपको सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगा कि इतना शानदार और इजीली दर्शन हुए ना। अभी मैं गया था 10:40 पे, अपना फ़ोन मैंने जमा कराया था और अभी हो रहे हैं 11:30, तो टोटल लगे अपन को 50 मिनट। अब 50 मिनट के अंदर जो दर्शन करने का समय है ना दोस्तों, वो तो मात्र 10 मिनट का ही है। जैसे फ़ोन जमा कराया 10 मिनट के अंदर अपन अंदर पहुंच गए, गर्भगृह के सामने अच्छे दर्शन किए, बहुत ही शानदार दर्शन किए। और उस वक्त आरती भी चल रही थी तो आरती का भी आनंद लिया। और उसके बाद जो समय लगा, 10 मिनट के बाद जो समय लगा, 20 मिनट का समय लगा एक्स्ट्रा। और जब आप दर्शन करके बाहर निकलते हो तो एक और मंदिर है ओंकारेश्वर का, और ऐसे बहुत सारे छोटे मोटे बहुत सारे शिवलिंग के, महाकाल के, हनुमान जी के, गणेश जी के, बहुत सारे कृष्ण जी के मंदिर है छुटपुट करके, जिनकी काफ़ी मान्यताएं हैं। और मुझे I think confirm तो नहीं है, पर जितना मैंने देखा मंदिरों के ऊपर नंबरिंग लिखी हुई थी और 84 मंदिरों की नंबरिंग थी। मतलब कि उज्जैन के यहाँ इस मंदिर में महाकाल के 84 ज्योतिर्लिंग हैं। 84 ज्योतिर्लिंगों के छोटे मोटे मंदिर हैं, बहुत बड़े बड़े। फ़ोन अंदर ले जाना अलाउ नहीं था। अगर फ़ोन अंदर ले जाना अलाउ होता तो मैं आपको ज़रूर ज़रूर हर एक मंदिर की झलक तो दिखाई देता कम से कम, पर फ़ोन अंदर ले जाना अलाउ नहीं था। तो इस वजह से वहाँ पे इतने सारे मंदिर है तो मैंने वो जितना हो सकता उनको एक्सप्लोर किया, जिसकी वजह से आपको बाहर एग्जिट होने में 20 से 25 मिनट का समय लग जाता है। और अगर आप सारे ही मंदिरों को एक्सप्लोर करोगे तो आपको पूरा दिन भी लग सकता है धीरे धीरे। बाकी अपन ने एग्जिट किया, एग्जिट करने के बाद अपन को मोबाइल लेने में समय लगा 20 मिनट का कम से कम। तो 50 मिनट में से अपन को 20 से 25 मिनट लगा टोटल दर्शन करके आने में, और बाकी के 20 से 25 मिनट लगे अपन को मोबाइल जमा कराने में, मोबाइल को वापस लेने में। क्योंकि जितनी भीड़ अंदर दर्शन की नहीं, उससे ज़्यादा लाइन लगी हुई है मोबाइल को जमा कराने वालों की और मोबाइल को वापस लेने वालों की। और मोबाइल ले जाना अंदर बिल्कुल स्ट्रिक्टली मना है। उसके बावजूद मैंने देखा कई दो चार लोग हैं जो छुपा के फ़ोन ले गए होंगे और वीडियो बना रहे थे, फ़ोटो बना रहे थे, जो कि गलत है। अगर अलाउ है तो आप लेके जाइए, अलाउ नहीं है तो ये गलत चीज़ है, नहीं लेके जाना चाहिए होता है। क्योंकि इन्होंने मोबाइल जमा करने के ऊपर इतनी बड़ी अच्छी खासी प्रोसेस रख रखी है, इतने सारे वो काउंटर्स बना रखे हैं, लोकर्स बना रखे हैं, इतना सारा स्टाफ रखा हुआ है। और पूरा आपका जब मोबाइल जमा होता है आपका नाम, नंबर और आपकी फ़ोटो भी ली जाती है स्कैनर के थ्रू, सब कुछ। और जब आप वापस लेने जाते हो आपको वो स्लिप दी जाती है बारकोड की, जिस पर आपकी फ़ोन की डिटेल होती है, किस टाइम पे आपने जमा कराया, आपका नाम क्या, सब कुछ। और जब वापस आप लेने जाते हो फिर से आपको वो स्लिप दिखानी होती है, वो आपकी फ़ोटो वगैरह वेरीफाई करते हैं, फ़ोन नंबर वेरीफाई करते हैं, उसके बाद वो आपको आपका फ़ोन वापस देते हैं। तो इतनी बड़ी प्रोसेस अगर उन्होंने रख रखी है ना तो वो मजाक नहीं है। तो मोबाइल अंदर ले जाना मना है, इसीलिए उन्होंने इतनी बड़ी प्रोसेस कर रखी, नहीं तो वो क्यों करेंगे इतनी बड़ी प्रोसेस। और कमाल की बात ये होती है ना, जब आप फ़ोन लेके जाते हो ना तो आपका पूरा समय मोबाइल में फ़ोटो खींचने में, वीडियो बनाने में निकल जाता है। अब जैसे मैं तो ठहरा, चलो वीडियो बनाता हूँ, ब्लॉगिंग करता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, पर जो नॉर्मल जनता है जिनको वो फ़ोटो खींच के वीडियो बना के ज़िंदगी में दोबारा कभी उठा के देखेंगे नहीं ना कभी यूज़ करेंगे, वो भी लगे रहेंगे। और जिस चीज़ के लिए वो आया ना दर्शन करने, वो दर्शन करने का मज़ा नहीं आएगा उनको। दर्शन करने की जगह उनका ध्यान होगा मोबाइल में फ़ोटो खींचने में, वीडियो बनाने में। तो जैसे कि मैं फ़ोन रख कर गया तो मैंने इतनी शांति से, आराम से, मंत्र मुग्ध होकर ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए पूरे मंदिर में अच्छे से दर्शन किए, बहुत शांति से दर्शन किए, बहुत अच्छे दर्शन हुए। और दर्शन करने के जैसे कि मैंने कहा कि दो तरीके थे, एक VIP entries में आप 250 रुपये का टिकट लेके शॉर्टकट रूप से अंदर जा सकते हो। मैंने उससे पूछा था कि ये 250 रुपये का टिकट लेके जाने में कितना टाइम लगता है अपन को दर्शन करने में, तो उन्होंने कहा लगा कि 10 मिनट में आपके दर्शन हो जाएंगे। और बिना टिकट के अगर जाओगे तो आपको घूम कर जाना पड़ेगा, थोड़ा चल कर जाना पड़ेगा, उसमें आपका 1 घंटा लगेगा। पर बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा दोस्तों, मैं बिना टिकट लिए घूम कर आया और मात्र 10 मिनट के अंदर चला गया अंदर गर्भगृह में डायरेक्ट। वो तो ये होता है कि जब बहुत ज़्यादा भीड़ होती है ना मंदिर में, तब आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। तो भीड़ बिल्कुल थी नहीं। आज था मंगलवार, सोमवार के दिन अगर मैं आता ना, कल मैं जैसे कि कल आ गया था उज्जैन, तो मैंने कल भी सोचा था शाम को एक बार मंदिर जाने का, फिर मैंने सोचा कि अभी रहने देते, सोमवार का दिन है, भीड़ भी होगी, टाइम भी बहुत लग जाएगा और अपन को फंक्शन भी अटेंड करना है, तो वो डिसीजन मेरा बहुत अच्छा था और आज मंगलवार के दिन मैं आया हूँ। तो भीड़ इतनी नहीं थी, सुबह का टाइम था, फटाफट से दर्शन हो गए अच्छे से, बिना VIP पास के। VIP पास वालों से पहले दर्शन हो गए, क्योंकि उनको भी बाद में वहीं जाना होता है जहां अपन को जाना होता है। बस उनका और अपने में VIP वालों में और नॉर्मल जनरल में फ़र्क इतना होता है कि उनको एक लाइन आगे वाली मिल जाती है जाने को, और जो बिना 250 का टिकट लिए जाते हैं उनको दो लाइन पीछे की मिलती है, एक लाइन पीछे की मिलती है। तो उससे कोई ख़ास फ़र्क पड़ता नहीं। और वैसे भी आप टिकट लेके जाओ कैसे भी जाओ, आपको गर्भगृह के अंदर जाने तो दिया जाता नहीं। गर्भगृह के अंदर ओनली जो पुजारी हैं पंडित के वही जाते हैं और वही पूजा अर्चना करते हैं। और जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था ना, स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले लगे हुए मंदिर में हर जगह दर्शन करने के लिए, लाइव दर्शन हो रहे थे वो। तो अगर आप अंदर भी नहीं जाते हो ना तो भी आपको लाइव दर्शन तो बाहर ही हो गए थे ज्योतिर्लिंग के, ठीक है। तो वो तो आपको अच्छे से आराम से हो जाएंगे, अंदर भी जाओ आराम से अंदर भी हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। और बेहतर होगा ऐसे टाइम आप चूज़ करें जहाँ जिस वक्त ज़्यादा भीड़ ना हो, कोई वार त्यौहार ना हो, तो उस वक्त आपके दर्शन बहुत ही आसानी से और अच्छे से आरामदायक हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी दर्शन करके अपन आ चुके हैं और अभी आपको थोड़ा बाहर से मैं एक्सप्लोर कराता हूँ। मंदिर काफ़ी बड़ा है वैसे तो, देखता हूँ मैं कितना एक्सप्लोर कर पाऊँगा क्योंकि काफ़ी बहुत बड़ा है, बहुत पूरा एक्सप्लोर करने में तो मेरे को पूरा दिन लग जाएगा यहाँ पे। और जो कि मेरे को है झालावाड़ जाना, तो देखता हूँ मैं जितना आपको कवर कर सकता हूँ उतना दिखाता हूँ। और मंदिर के बारे में कुछ रोचक तथ्य भी आपके साथ शेयर करूँगा। पहले आप ये नज़ारा लीजिए। तो दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता था, जैसे कि मंदिर में दर्शन करने में इतना अपन को समय नहीं लगा, जिससे ज़्यादा समय लग गया अपन को मोबाइल को जमा कराने में और मोबाइल को वापस लेने में। तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट कर सकता हूँ, अगर आप अपने पर्सनल किसी व्हीकल से गाड़ी से आए हो ना, तो आप अपना फ़ोन ना जाके बाहर पार्किंग में गाड़ी में रख देना, क्योंकि जितना टाइम आपको बाहर पार्किंग में जाके गाड़ी में रखने में नहीं लगेगा ना, उससे कहीं ज़्यादा टाइम लग जाएगा आपको फ़ोन को जमा करवाने में, प्रोसेस के थ्रू और वापस लेने में। तो आपका टाइम बचेगा बहुत ज़्यादा। फ़ोन को आप जाके रखिए गाड़ी में, दर्शन कर लीजिए, फिर वापस जाके आप फ़ोन अपना वापस ला के बाहर घूम सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो, फ़ोटो खींच सकते हो। तो अगर आपके पास पर्सनल व्हीकल है या आपके साथ ग्रुप में है, ग्रुप में आप आए हो, दो चार लोग आपके साथ है, तो किसी एक को मोबाइल पकड़ा दो और बाद में आप दर्शन करने चले जाओ, और ऐसा कुछ कर सकते हो आप। बेहतर होगा ये कि आप फ़ोन को अपनी गाड़ी में या बाहर किसी को रखवा के चले जाओ, रेदर देन लॉकर्स में जमा करवाने के, क्योंकि लॉकर्स में जमा करवाने में तो आपको टाइम लग जाएगा, क्योंकि लंबी भीड़ लगती है काफ़ी।
एक फोटो लोगे क्या आप हमारी तीनों की?
ये देखिए दोस्तों कितनी विशाल मूर्ति है। और ये है श्री कपाल भैरव, कपाल भैरव की मूर्ति, सातड़ंग भैरव, श्री चंड भैरव, ये श्री भीषण भैरव, श्री महाकाल भैरव, श्री रुरु भैरव, श्री संहार भैरव, श्री क्रोध भैरव, श्री बटुक भैरव। ये जितने भी भैरव रूप है सब महाकाल के रूप है दोस्तों। और सभी की सवारियां अलग अलग है, किसी की हाथी है, किसी की कोई शेर है, किसी की गाय है, बैल है, किसी का डॉग है, किसी का बाज है, सभी का अलग अलग है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों ये बजरंगबली जी की प्रतिमा है यहाँ पे। और यहाँ पे क्या है दोस्तों, अच्छा खासा कैफेटेरिया टाइप का बना हुआ है इंटीरियर, वाओ। और यहाँ पे विराजमान है महाकाल श्री महादेव जी शेषनाग के ऊपर, शेषनाग के ऊपर प्रतिमा बनी हुई महादेव की। यहाँ पे दोस्तों अच्छा सा गार्डन बना रखा है राउंड कलर का, इसमें अच्छी खासी हरियाली कर रखी है और यहाँ पे काफ़ी ठंडक हो रखी है। जिसको भी बैठना है यहाँ पे रेस्ट करना है बैठ सकते हैं, अपना समय बिता सकते हैं मंदिर में। और बहुत ही शांत वातावरण है और बहुत ही अच्छी जगह है, मेरे को ये लगी यहाँ पे। और हरियाली की वजह से, पेड़ पौधों की वजह से इसके अंदर आपको ना ठंडक महसूस होगी, तो गर्मी का तो सवाल ही नहीं उठता दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों इधर एक प्रतिमा ये रही और कुछ प्रतिमाएं उधर भी, चलो उधर चलते हैं, उधर से भी देखते हैं। वो रास्ता है मंदिर में दर्शन करने के बाद एग्जिट होके जब आते हैं ना उधर से, तो मैं इधर से होकर एग्जिट होकर गया था, इधर वापस फ्रंट में गया था स्टार्टिंग में, जहाँ से मैंने मेरा मोबाइल कलेक्ट किया। तो मैं वापस इस तरफ आ रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। और ये देखिए सुंदर सी प्यारी सी श्री गणेश भगवान की प्रतिमा।
काल भैरव यहाँ से कितना दूर है?
यहाँ से भैया काल भैरव 6 किलोमीटर, 6 जाना 6 आना, 6 आना। नहीं नहीं, शिवलिंग नहीं, वो दारू वाले बाबा जो दारू पीते हैं ना साक्षात।
तो अच्छा अच्छा,
हाँ, महाकाल के सेनापति काल भैरव।
ओके।
ये 5 मंदिर घुमाते शेर के।
कितना चार्ज उसका?
कितनी सवारी इसको लगता है बाबा जी 500 रुपये।
एक सवारी, एक सवारी 500 रुपये। और ये क्या क्या कराओगे इसके अंदर?
ये पूरे 5 मंदिर घुमाते। गढ़काली का शक्तिपीठ जो 51 शक्ति में एक शक्तिपीठ, जहाँ माता जी का होड़ गिरा था, काली माता।
ये 5 मंदिर।
हाँ, और काल भैरव मंगलनाथ जो करना सांदीपनी आश्रम जब भगवान कृष्ण बलराम सुदामा पढ़ने आए थे।
धन्यवाद। करते हैं, पहले यहाँ देखते हैं हम, एक्सप्लोर करते हैं। दोस्तों ये प्रतिमा है महालक्ष्मी जी की, जो कि कमलासन पर विराजमान है। प्रतिमा भगवान योगेश्वर श्री कृष्णचंद्र किशन जी की प्रतिमा है।
ना भाऊ एकदा तरी।
प्यास लग रही है दोस्तों, थोड़ा पानी पी लेते हैं।
एक नंबर आ रहा है वो पानी। अरो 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 इकडे पिटो, एकदम गार आहे।
दोस्तों जो पैदल नहीं चल सकते क्योंकि मंदिर का परिसर इतना लंबा है ना, उनके लिए यहाँ पे इस तरह की छोटी मोटी गाड़ियाँ भी चल रही है। तो अगर आप आते हो और आपके साथ कोई बुजुर्ग इंसान है जो ज़्यादा चल नहीं सकता और उसको पूरा मंदिर एक्सप्लोर भी करवाना है, तो आप इन गाड़ियों के थ्रू अंदर आ सकते हो। ये आपको मंदिर के एंट्री पॉइंट तक छोड़ती है और बाहर से लेके आती है और अंदर तक ले जाके छोड़ती है। ये देखो दोस्तों, महाकाल की विष पीते हुए की प्रतिमा, समुद्र पर समुद्र मंथन करते हुए देवतागण और राक्षसगण, जो कि शेषनाग के फन के थ्रू किया गया था। और पीछे ब्रह्मा जी की मूर्ति है और ये भोलेनाथ विषपान करते हुए। दोस्तों मंदिर जो है, मंदिर का परिसर बहुत बड़ा है साइज में, घूमते घूमते थक जाओगे, लेकिन मंदिर है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। ये देखो एक और प्रतिमा आ गई हमारे सामने। ये प्रतिमा किसकी? ये प्रतिमा रावण का कैलाश पर्वत उठाना। ये मैं इधर से दिखाता हूँ दोस्तों। ये जो प्रतिमा है दोस्तों रावण की है। ये रावण है 10 सर वाला, और जिसके ऊपर जिसने अपने 10 सरों के ऊपर कैलाश पर्वत उठा रखा है, जिसपे भगवान शिव, पार्वती और उनके दोनों बालक विराजमान हैं। तो दोस्तों देख लीजिएगा आखिरी झलक। और ये है एग्जिट का रास्ता। गेट नंबर 1 की तरफ से अपन आए थे, तो अपन एग्जिट भी गेट नंबर 1 की तरफ ही जा रहे हैं। वहीं से एग्जिट करेंगे और वहीं अपने शूज़ है क्रॉक्स, तो उनको पिक करते हैं और निकलते हैं यहाँ से अपन अपनी आगे की जर्नी के लिए, और आगे की जर्नी अपन कंटिन्यू रखते हैं। दोस्तों मंदिर में कोई पॉलिटिकल पर्सन आया है दर्शन करने के लिए इस वक्त MP में उज्जैन के अंदर। यहाँ का कोई पॉलिटिकल पर्सन होगा जो आया होगा, जिसकी वजह से मंदिर में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सख्ती हो रखी है। पुलिस वाले और फौजी काफ़ी तादाद में, काफ़ी मात्रा में है। तो ये आ गया अपना जूता स्टैंड। यहाँ से अपन अपना जूता लेते हैं और जो नंबर भाई ने बताया था वो नंबर अपन को बताना पड़ेगा। धन्यवाद।
जैसे जैसे दिन आगे बढ़ रहा है दोस्तों वैसे वैसे भीड़ बढ़ती जा रही है। बट हाँ, और हाँ एक चीज़ और मैं बताना भूल गया आपको, ये देखो स्क्रीन जो चलती रहती है ना लाइव दर्शन की, अभी बंद हो रखी है। I think जब भी आरती की जाती है या दर्शनों के लिए तभी ये स्क्रीन चालू होती होगी शायद, तो वो भी अच्छी बात है। तो चलो अब चलते हैं अपन पार्किंग में अपनी गाड़ी की तरफ, और रास्ते में चलते हुए अपन को कोई सामान अगर अच्छा दिखता है काम का तो अपन खरीदेंगे ज़रूर। कितने का है डमरू?
सब अलग अलग है। 120 है, ये 60 रुपये है, ये 50 रुपये है,
और ये बड़े वाले
ये 450 का है, ये 150 का है।
कैसे बजेगा ये?
हाँ सही बता रहा हूँ, ऐसे बता।
अच्छा ये दिखाना, ये कितने का लगाओगे वाला?
120 का।
तो दोस्तों अपन ने ले लिया यहाँ से डमरू भोलेनाथ का एक, यहाँ की यादगार उज्जैन की। उज्जैन आए थे तो उज्जैन से कुछ तो लेकर जाएं, तो डमरू लिया अपन ने भोलेनाथ का। ये रख देंगे अपन अपने भगवान के मंदिर में अपने घर पे। और नहीं, और डमरू ये मात्र 100 रुपये का डमरू है। बोल भाई 150 रहा था और फिर उसने 100 रुपये कर दिए तो अपन ने ले लिया। अब अपन चलते हैं यहाँ से आगे। एक तो अपन को गाड़ी पार्किंग की तरफ जाना है। पार्किंग किस साइड है भाई अपनी? इधर है। Thank you. दोस्तों अपन ने एक तस्वीर भी ले ली यहाँ से महाकाल की, ज्योतिर्लिंग की। ये देखो यहाँ पे इस तरह के वाटर बोतल स्टेशन है, इस पर 20 रुपये में 2 लीटर पानी का बोतल आपको मिल जाएगा। खाली बोतल से 20 रुपये दो और बोतल भर लो। तो अपन ने आते टाइम ना वो कुछ गुड़िया भी देखी थी, डॉल्स, बहुत प्यारी डॉल्स थी। वो डॉल्स भी अपन को लेनी है, देखते हैं मिल तो जाएगी ना।
हाँ, कितने की बताई थी आपने ये?
150 की दो बेटा,
100 की नहीं दोगे क्या?
100 की कम हो जाएगी बेटा, इतना घर में ही नहीं आई।
अरे दे दो। फ़ोन पे लेते हो?
कैश दे दो ना,
फ़ोन पे ले लो ना।
फोन पे नहीं लेते नहीं दादा, कैश दे।
दोस्तों आ गए अपन पार्किंग में। ये खड़ी अपनी रेड क्वीन। धूप के अंदर तप गई भाइयों गाड़ी। गाड़ी को ठंडा करना पड़ेगा पहले अच्छे से। अपन इस सामान को करते हैं पहले सेट। हेलो दोस्तों, तो फाइनली अपन आ चुके हैं अपनी गाड़ी के अंदर। गाड़ी हो रही थी भयंकर गर्म, थोड़ी ठंडी हो चुकी है। सामान अपन ने सेट कर दिया है, रख दिया है। अब समय आ गया है यहाँ से अपना चलने का, विदा लेने का। उज्जैन से, महाकाल से। महाकाल जी के अपन ने दर्शन किए, बहुत ही अच्छे दर्शन हुए। दर्शन में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा, मात्र 10 मिनट के अंदर मेरे अंदर जाते दर्शन हो गए थे। ज़्यादा समय भी नहीं लगा और ज़्यादा भीड़ भी नहीं थी, ठीक ठाक थी। और दर्शन करके दोस्तों मैं इतना कहूँगा कि इतना अच्छा महसूस हुआ, इतना मतलब क्या कहते हैं, इतना अच्छा फील हुआ ना दर्शन करके, मतलब आत्मा शांत हो गई, मन को बहुत शांति मिली। तो आप भी आएँ अपने जीवन में एक बार ज्योतिर्लिंग के दर्शन ज़रूर करें। तो और रही बात ज्योतिर्लिंग की, बता दूँ ये महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग उज्जैन, जो कि मध्य प्रदेश MP में उज्जैन नगरी में स्थित है। और ये ख़ास इसलिए है क्योंकि ये पूरे भारत देश के अंदर जो शिव जी के सबसे श्रेष्ठ 12 ज्योतिर्लिंग मंदिर हैं, उन 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग मंदिर यही था दोस्तों, उज्जैन का, MP का महाकालेश्वर मंदिर। और इन 12 ज्योतिर्लिंगों की खास बात ये है कि ये जो पूरे 12 ज्योतिर्लिंग हैं, इनको शिव जी का सबसे खास, सबसे पवित्र स्थान माना जाता है। और इसीलिए यहाँ पे भक्तों की भीड़ आपको देखने को मिलेगी जमकर। आज भीड़ कम थी। और ये कहा जाता है दोस्तों, यहाँ पे इस ज्योतिर्लिंग का जो है उद्गम हुआ था, यहाँ के जो लोग थे, यहाँ के जो निवासी थे, वासी थे, वो राक्षसों से परेशान थे। उन्होंने भगवान भोलेनाथ का जम के यज्ञ किया, स्तुति की, उनकी आराधना की, उनकी पूजा करी, जिससे प्रसन्न होकर भगवान भोलेनाथ यहाँ से प्रकट हुए और उन्होंने राक्षसों का विनाश किया। और उनकी भक्ति से, आस्था से प्रसन्न होकर भगवान शिव आज भी विराजमान हैं उस पवित्र ज्योतिर्लिंग के रूप में। इसीलिए प्रतिदिन ज्योतिर्लिंग की सेवा पूजा की जाती है और जो भी मनोकामनाएं आपकी है वो भगवान महाकाल आपकी मनोकामना पूरी करते हैं, अगर आप पूरे सच्चे दिल से, मन से, श्रद्धा से उनकी स्तुति करते हो, उनकी सेवा पूजा करते हो। तो दोस्तों अब मिलते हैं आपसे अगले दिन, अगले जगह, अगले वीडियो में। महाकाल का ये सफ़र अपना यहाँ होता है समाप्त। अब और एक और चीज़ बताऊँ आपको दोस्तों, ये अपना पहला और ये दोस्तों अपना पहला 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक जो पहला मंदिर था जिसके दर्शन अपन ने किए हैं अभी। और मैं आपको मेरे साथ पूरे 12 ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करवाऊंगा। और अंदर तो वैसे वीडियो कैमरा अलाउ था नहीं, इसलिए मैं कैमरा लेकर गया नहीं, तो बट मैं don't worry, मैं आपको फ़ोटोज़ वगैरह लगा दूंगा तो उसमें भी आपको दर्शन हो ही जाएंगे। और मिलते हैं अब आपसे अगले दिन, अगली जगह, अगले व्लॉग में, अगले सफ़र में। और चैनल पे बने रहना, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगा लाइक कर लेना। और ये वीडियो ख़त्म होने से पहले दूसरी वीडियो के लिंक आ जाएंगे एंड में आपके पास, अगर नहीं देखे हैं देख लेना। चैनल पे जाके देखोगे तो और भी बहुत से वीडियो मिल जाएंगे, आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना दोस्तों ज़रूर। तो मिलते हैं अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।